नमस्कार, हमारे इस खास कार्यक्रम चर्चा में मैं आपका स्वागत है। मैं हूँ आदित्य श्रीवास्तव। चर्चा में आज बात उस कार्यक्रम की चर्चा पे करेंगे जो इस समय हर देशवासी के दिलों में बसा हुआ है, प्रधानमंत्री का मन की बात कार्यक्रम। जी हां, आकाशवाणी और दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाला प्रधानमंत्री का मन की बात एपिसोड जो है वो अब सौवें एपिसोड की तरफ लगभग लगभग पहुँच चुका है। इस महीने निन्यानवेवां एपिसोड होगा उसका और अगले महीने सौवां एपिसोड होगा। लेकिन इन 100 एपिसोड्स की अगर बात की जाए तो किस तरीके से इस कार्यक्रम ने लोगों के दिलों में अपनी एक जगह बनाई है, कैसे लोगों को इस कार्यक्रम का हर महीने के अंतिम रविवार को इंतजार रहता है और जिन लोगों के नाम प्रधानमंत्री ने इस कार्यक्रम में लिए हैं, अभी तक इन तमाम एपिसोड्स में प्रधानमंत्री ने कई ऐसे लोगों का जिक्र किया है जो इस देश के कोने-कोने में अपना काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं और अब प्रधानमंत्री का उनका अपने इस कार्यक्रम में जिक्र करने के बाद समाज में उनको एक नई पहचान मिली है। हमारे साथ ममता शर्मा जी हैं। ममता जी भोपाल में बटुए का काम करती हैं। मुद्रा योजना जो केंद्र सरकार की है उसका लाभ इन्होंने लिया और उसके बाद अपने काम को उन्होंने आगे बढ़ाया और प्रधानमंत्री ने ममता जी का जिक्र जो है वो मन की बात के दौरान एक बार किया था और उसके बाद क्या कुछ बदला ममता शर्मा जी के जीवन में, और ना सिर्फ ममता शर्मा बल्कि Madhya Pradesh के कई ऐसे लोग हैं जिनका जिक्र प्रधानमंत्री समय-समय पर करते आए हैं और ना सिर्फ जिक्र किया है बल्कि उनसे मन की बात कार्यक्रम के जरिए संवाद भी किया है। ममता जी से चर्चा करेंगे। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार दीप्ति चौरसिया जी हैं। दीप्ति जी, बहुत बहुत स्वागत आपका भी करते हैं ममता जी आपके साथ में कि किस तरीके से मन की बात कार्यक्रम जो है वो एक नई ऊंचाइयों को छू रहा है और समय के साथ लोकप्रिय होता जा रहा है। इस तमाम मुद्दे पर चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले दीप्ति जी चर्चा की शुरुआत आपसे ही करेंगे। अब लगभग लगभग 100 एपिसोड जो है इसके पूरे होने को आ रहे हैं और शुरुआत में जब इसकी मन, मन की बात शुरू हुआ था और अब तक अगर के सफर को देखें तो लगातार इसकी लोकप्रियता बढ़ती गई। क्या कारण मानती हैं आप इसके पीछे?
देखिए, इसके कई सारे कारण हैं। सबसे पहले तो आदित्य, हम ये देखें कि इसका नाम है मन की बात।
हम्म।
मन की बात हम किससे करते हैं? मन की बात हम उनसे करते हैं जो कोई अपना होता है, जो हमारा, जिसे हम कहते हैं ना कि कोई नियर एंड डियर होता है।
हम्म।
और ऐसे में अगर देश का शीर्ष नेतृत्व अपने मन की बात जनता से करेगा तो निश्चित ही उसका बहुत ही सकारात्मक असर होगा। आम जनता से वो सीधे तौर पर जुड़ने की बात होगी। जब प्रधानमंत्री मोदी जब मन की बात करते हैं तो वो रेडियो के जरिए करते हैं और रेडियो वो जगह है जहाँ देश की आधी से ज़्यादा आबादी होती है, क्योंकि आधे से ज़्यादा जो देश है हमारा हिंदुस्तान है वो गांव में बसता है और गांव में किसी भी तरह का कोई कम्युनिकेशन मीडियम हो या नहीं हो, लेकिन गांव-गांव तक और गांव तो दूर की बात, बल्कि मैं कहूँगी खेतों तक में जो है रेडियो सुना जाता है।
हम्म। हम्म।
तो प्रधानमंत्री मोदी जब मन की बात करते हैं तो बहुत दूर तक, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से जुड़ते हैं।
हम्म।
और मन की बात चूंकि जैसा मैंने आपको कहा कि नियर एंड डियर से ही होती है, तो जो जिससे बहुत अपनापन होता है, बहुत अपना लगाव होता है, उसी से की जाती है।
हम्म।
तो मन की बात धीरे-धीरे इसीलिए बहुत सकारात्मक पहल के साथ है। और जहाँ तक मुझे याद आ रही है कि जब ये पहला मन की बात एपिसोड आया था, ये 2014 में स्वच्छ भारत अभियान पे आया था।
जी हाँ। हम्म।
तो स्वच्छ भारत अभियान का जो, जो असर था वो हम आज कम से कम नहीं तो पिछले इतने सालों में देख रहे हैं। आज 2022 से 8 साल बीत चुके हैं और स्वच्छता की रैंकिंग में भले ही शहरों की रैंकिंग मिलती है, सब होती है, लेकिन हर छोटा बड़ा व्यक्ति और बल्कि मैं कहूँगी कि हर बच्चा भी ये समझने लगा है कि अब उसे कचरा कहाँ फेंकना है और स्वच्छता का क्या इंपॉर्टेंस है।
हम्म। हम्म।
तो ये एक बहुत ही सकारात्मक कार्यक्रम है।
हाँ।
और जैसे कि आप हम बात कर रहे हैं कि 100 एपिसोड पूरे होने वाले हैं, तो 100 एपिसोड में मैं ये मानती हूँ कि तकरीबन 1000 ऐसी बातें होंगी जिसको प्रधानमंत्री जी लोगों के बीच में लेकर आए होंगे, जिसका बहुत सीधे तौर पर सकारात्मक असर पड़ा होगा।
हाँ। हम्म। हाँ। बिल्कुल। आ, ममता शर्मा जी हमारे साथ हैं। ममता जी, आपका जिक्र जब प्रधानमंत्री ने शुरुआती दौर में ही करके किया था तो हम लोग भी बड़े उत्साहित थे।
जी।
भोपाल में रहने की वजह से हम भी बड़े उत्साहित थे कि हमारे बीच में हमारे भोपाल की एक ममता जी हैं जिन तक जिनकी बात प्रधानमंत्री तक पहुंची। और उसके बाद सबसे पहले तो यही जानना चाहूंगा मैं आपसे कि जब प्रधानमंत्री ने आपके नाम का जिक्र किया था, आपके काम का जिक्र किया था, उस समय जब आपको पता चला तब क्या आपकी प्रतिक्रिया थी और किस तरीके से आप समाज ने उसको लिया?
जी। हाँ, मैं घर में बैठी हुई थी तो मैंने भी एफएम पे ही मेरा नाम सुना, ममता शर्मा।
हम्म। हम्म।
तो मुझे कभी लगा ही नहीं कि ममता शर्मा भोपाल की मैं हो सकती हूँ।
हम्म।
कहाँ प्रधानमंत्री जी और कहाँ मैं।
हम्म।
तो मेरे को तो यकीन ही नहीं हुआ था। लेकिन उसके बाद सारे news चैनल वाले आते चले गए, यानी विश्वास ही नहीं हो रहा था। फिर उन्होंने जो नाम लिया उसके बाद ऐसा काम बढ़ा मेरा, सारी महिलाएं जुड़ती चली गईं कि मुझे यकीन ही नहीं हो रहा है कि समाज में आज पहले वाली ही ममता हूँ मैं।
हम्म।
तो लगता नहीं है, उनके मुंह से नाम लेना बहुत बड़ी बात होती है।
तो लोग, लोगों ने क्या कहा? अब जब बदलाव आया तो वो कैसा बदलाव था, लोग क्या कहते हैं अब?
लोग यही बोलते हैं कि मोदी जी ने नाम लिया है, मैंने मुद्रा लोन का भरा था, उन्होंने नाम लिया तो बोलते हैं वो लोग कि कुछ भी हो सकता है छोटा सा, आज गूगल पे नाम है मेरा, यूट्यूब पे है, यानी मुझे ल- नहीं समझ में आता कि मैं वही ममता हूँ जो खुद छोटे छोटा काम करती थी, छोटे से बटुए बना के, मेरे साथ और जो बहनें हैं वो हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जब मैं समाज में जाती हूँ या कहीं बाहर जाती हूँ तो एक अलग ही इज्जत मिलती है हमको।
हम्म।
तो अ, क्या आपको लगता है ममता जी की मुद्रा योजना का जो आपको फायदा मिला, क्या शायद प्रधानमंत्री जी का ये मकसद होगा कि आपका नाम लेकर और ऐसी महिलाओं को भी प्रेरित किया जाए जो इस योजना का लाभ लेके और अच्छा काम कर सकती हैं?
हाँ, बिल्कुल, क्यों नहीं। मुद्रा योजना में कई बहनें हैं जो लोन लेके अगर काम करें तो वो मेरे से ही देखें कि मैंने कभी नहीं सोचा था कि इतने छोटा काम है बटुए बनाना, एक छोटे भोपाल में छोटी से मोहल्ले में रहती हूँ मैं, जो मेरे को जब इतना हो सकता है तो दूसरे लोगों को भी आगे बढ़ना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुद्रा लो जो लोन है उसका भी फ़ायदा लेना चाहिए और कभी नहीं सोचना चाहिए कि कोई भी काम छोटा है या बड़ा है।
हम्म। दीप्ति जी, ये जो उत्साह है, ये जो आत्मविश्वास ममता जी की बातों में हम देख पा रहे हैं, मैं दरअसल इसलिए भी आपको देख रहा हूं क्योंकि मैं गवाह हूं उस बात का कि जब ममता जी का जिक्र प्रधानमंत्री जी ने किया था उस वक्त भी हमने ममता जी को स्टूडियो में बुलाया था और उनसे संवाद किया था, और आज उनके आत्मविश्वास में दोगुना फर्क देखने को मिल रहा हूँ, दोगुनी बढ़ोतरी देख, देख पा रहा हूँ मैं, वो उत्साह दोगुनी तौर पर उससे ज्यादा देख पा रहा हूँ मैं। एक प्रधानमंत्री का इस तरीके से आम लोगों का जो अपने, जो लोग कभी सोच भी नहीं सकते थे, अपने काम में लगे हुए हैं, ए, उन तक पहुंचना या उनकी, उनका जिक्र पूरे देश और दुनिया के सामने करना एक आम नागरिक में कितना उत्साह बढ़ाता है?
बहुत फर्क पड़ता है आदित्य, और इसलिए फर्क पड़ता है क्योंकि जैसा मैंने आपसे कहा कि देश का शीर्ष नेतृत्व जब आम जनता से जुड़ता है, एक एक व्यक्ति से जुड़ता है, तो बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि रेडियो की रीच कितनी है ये हम सभी जानते हैं।
हम्म।
उसके बाद अगर जब प्रधानमंत्री जी ले, नाम लेते हैं, जैसे ममता जी ने खुद कहा कि प्रधानमंत्री ने मेरा नाम लिया तो मुझे कल्पना ही नहीं हुई, बल्कि मैं तो कहूँगी कि ममता जी का जो उत्साह बढ़ा है, ममता जी का जो कॉन्फिडेंस बढ़ा है, तो ये तो एक ममता शर्मा हमारे सामने है, लेकिन ऐसी कई सारी ममता होंगी देश में जिनका उत्साह उसी मन की बात में अपना नाम सुनने के बाद बढ़ा होगा, अपना काम सुनने के बाद बढ़ा होगा, जिसकी तारीफ खुद प्रधानमंत्री जी ने करी।
हम्म। हम्म।
और आप सोचिए कि कई बार लोग सालों साल एक विधा को देते हैं, उनका पूरा जीवन खत्म हो जाता है, लेकिन जब पहले पुराना, जो पुराना सिस्टम था उसमें वो अपने आसपास कुछ लोग उनको जानते होंगे।
हम्म।
जैसे मैं भोपाल में रहती हूँ पिछले 22 साल से, लेकिन मैं ममता जी को नहीं जानती थी, पर अगर ममता जी का नाम प्रधानमंत्री ने लिया तो मैं भी जानने लगी कि नहीं, हमारे भोपाल में एक ममता जी हैं।
हम्म।
तो लोग सालों साल एक विधा में अपना पूरा जीवन दे देते हैं, लेकिन लोग जान नहीं पाते थे।
हम्म। हम्म।
आज प्रधानमंत्री जी जब मन की बात कार्यक्रम में ये सब बताते हैं कि फला व्यक्ति ने ये किया या उस व्यक्ति ने, उस गाँव की उस महिला ने ये अच्छी बात कही या इस बच्चे ने ये किया, तो इसका बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है लोगों के बीच।
हम्म।
वो व्यक्ति, वो नाम और उसका जो जीवन में उसका अपना जो उद्देश्य था जिसके लिए वो लगातार इतने सालों दे रहा है, वो लोगों के बीच आता है, उसको अप्रिसिएशन मिलता है, तारीफ मिलती है।
हम्म।
तो जब इतना कुछ सकारात्मक होता है तो निश्चित ही धीरे-धीरे सकारात्मकता बढ़ती जाती है।
ममता जी, काम और रोजगार में कुछ फर्क आया? जिस तरीके से आपने कहा कि मेरा जीवन एकदम से बदला है, मैं वो ममता शर्मा नहीं रही जो पहले थी, लेकिन जो उद्देश्य था, दरअसल आप एक आइडल के तौर पर प्रधानमंत्री ने आपका नाम लिया, क्या आपके काम में बढ़ोतरी हुई?
बदल गया। हाँ। जी।
क्या आपके साथ जो लोग, जो महिलाएं और जुड़ी थी, चूंकि मुद्रा योजना के जरिए आपने ऋण लिया और उसके बाद अपने काम को और आगे बढ़ाया और कई लोगों को और आपने रोजगार दिया, उन लोगों के जीवन स्तर में कुछ बदलाव आए?
जी। हम्म। जी। बहुत बदलाव आया है। मेरा यानी जो बिज़नेस था, जब मुद्रा लोन लिया या मोदी जी ने नाम लिया, उससे पहले बहुत छोटा था।
हम्म।
मैं यानी कोई पहचान ही नहीं थी, किसी से भी कहीं से व्यवस्था करके मैं करती थी।
हम्म।
लेकिन अब इतना हमें व्यापारियों के पास जाके मार्केट में जाके ऑर्डर लेना पड़ते थे, लेकिन जब से मोदी जी ने नाम लिया है तो हमको कहीं जाना नहीं पड़ता, हमारे पास खुद फ़ोन आते हैं।
हम्म। हम्म।
और अब इतना है कि हम उनकी डिमांड पूरी ही नहीं कर पा रहे हैं।
हाँ।
बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। और जो मेरे साथ पहले मुश्किल से शायद आठ या दस महिलाएँ थीं, आज हमारे पास सौ महिलाएँ हैं, उनको काम दे रही हूँ।
हम्म। हम्म।
और इतना है कि काम अभी भी मेरे पास बहुत सात सौ दर्जन का ऑर्डर है।
हम्म। हम्म।
मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुश्क हफ्ते में यानी सात आठ दर्जन बटुए बनाने वाले महिला, अपना सिर्फ घर चलाने का उद्देश्य था मेरा, लेकिन जब से मोदी जी ने नाम लिया है मेरा काम बहुत बढ़ गया है।
हम्म।
मैं बाहर भी गई हूँ, हर इंसान पहचानने लगा है।
हम्म। हम्म।
जिनसे मैं सोचती थी कभी मार्केट से निकलती थी, जैसे पॉलिटिक्स में भी, कि मैं इनसे बात कर पाऊंगी क्या, दूर से निकल जाती थी।
हम्म। हम्म।
अब वो लोग मुझे जानते हैं, वो मुझे बुलाते हैं कि ममता शर्मा है।
हम्म। हम्म।
अगर मोदी जी मेरा नाम नहीं लेते तो मैं तो शायद कुछ नहीं कर पाती।
हम्म।
और, और भी जो बहनें हैं उनकी भी स्थिति बहुत अच्छी हुई है।
हम्म। हम्म।
मुझे उसमें बहुत खुशी होती है।
हम्म।
जब एक बार मोदी जी आए थे उनको देखने के लिए तीन चार घंटे लग गए थे हम लोगों को, तो उस दिन मुझे पता चला कि मोदी जी के मुंह से अपना नाम सुनना बहुत बहुत गर्व की बात है।
हम्म। हम्म। कितने गर्व की बात है।
मैं बोलती हूँ बहुत से लोगों को अभी भी यकीन नहीं होता, जैसे कुछ हैं मेरे साथ जो पढ़े लिखे नहीं है या जो भी है, वो बोलते हैं आपका नाम लिया है, आपका यूट्यूब पे, गूगल पे है, नहीं प्रधानमंत्री ले ही नहीं सकते।
हम्म। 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 हाँ।
तो मैं बोलती नहीं, आप मुझे विश्वास इतना हो गया कि आप सर्च करो ना, देखो। और जो मेरे साथ महिलाएं हैं और अभी और बढ़ती ही जा रही हैं, मेरे साथ साथ दूसरे लोगों को काम, जब उनके घर में कुछ चीज़ें होती हैं बहुत अच्छा होता है कि एक महिला आगे कर सकती है, हमें किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना, तो बहुत हिम्मत मिलती है और बहुत हिम्मत मिलती है।
हम्म। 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 हिम्मत मिलती है। दीप्ति जी, अ, हाल के कुछ वर्षों में एक नया नारा प्रधानमंत्री ने दिया, वोकल फॉर लोकल। स्थानीय चीज़ों को बढ़ावा देने के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण एक कदम था। और जब ममता शर्मा जी का नाम प्रधानमंत्री जी ने मन की बात में लिया था तब तो ये नारा भी नहीं आया था, लेकिन एक अवधारणा होगी शायद दिमाग में। आप हम जब भोपाल में, आपने कहा 22 साल से भोपाल में रह रही हैं, मेरी पैदाइश ही भोपाल में है और हम तो जानते हैं सारी चीज़ें कि बटुआ, बटुओं के लिए तो भोपाल बड़ा लोकल एक ट्रेडिशन रहा है, एक ये खत्म हो रही थी, ये लो, ये विधा खत्म हो रही थी। और ममता जी जिस तरीके से वो बता रही हैं कि जहां हम पहले महीनों में कुछ बटुए बनाया करते थे, लेकिन आज 700 दर्जन से ज़्यादा उसका ऑर्डर उनके पास आ रहा है। क्या ये माने कि प्रधानमंत्री जी के दिमाग में उस समय से ही अवधारणा होगी लोकल फॉर वोकल की भी, क्योंकि ममता जी का नाम लेने से सिर्फ ममता शर्मा जी के व्यक्तित्व में बढ़ाव नहीं आया है, बल्कि Madhya Pradesh और भोपाल का जो बटुए हैं, जिनके लिए शायद भोपाल जरी दरजो-, जरी जरदोजी के लिए एक समय पर भोपाल जाना जाता था, भोपाल के रोजगार से जुड़े हुए कई सारे लोग इससे में जुड़े हुए होते थे। आपको लगता है कि कहीं ना कहीं इस क्षेत्र में भी बढ़ावा मिलता है?
अ, बिल्कुल, जो वोकल फॉर लोकल का जो एक नया नारा है, ये कहा जाए, ये जो नया अ, दिया गया है प्रधानमंत्री जी की तरफ से, इसका बहुत फ़र्क पड़ता है। और अगर हम देखें तो हम पहले भी स्वदेशी की बात करते थे, स्वदेशी की बात प्रधानमंत्री जी भी करते हैं, तो जो स्वदेशी की बात है वही लोकल फॉर लोकल है।
हम्म। हम्म।
और हम काफ़ी हद तक अ, चूँकि अब चूँकि उदारीकरण है और सभी अ, दूसरे देश की चीज़ें भी हमारे पास आ रही हैं, तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो हमारी मूल चीज़ें थी वो पीछे छूट रही हैं।
हम्म।
या फिर अब जिस तरीके से भारत बहुत तेज़ी से उभरा है, विश्व गुरु बना है पिछले 7-8 सालों में, ये बताया जा रहा है कि, और इसके अलावा जो भारत की बनी हुई चीज़ें हैं उसको सभी देशों में अप्रिसिएशन मिल रहा है, चाहे यहाँ के वैल्यूज़ हों, चाहे यहाँ का मतलब कोई भी चीज़ आप देख लीजिए, चाहे योगा हो, और हमारी डेमोक्रेसी तो हमेशा ही सबसे बड़ी रही है।
हम्म। हम्म।
तो जो वोकल फॉर लोकल है कि अगर हम इसको बढ़ावा दें ये तो ठीक है, लेकिन अगर हम बढ़ावा देंगे तो इसके लिए मार्केट ज़्यादा मिलेगा, और जब मार्केट ज़्यादा मिलेगा, मार्केट बेटर मिलेगा, तो कहीं ना कहीं इसमें आत्मनिर्भरता बढ़ेगी।
हम्म। हम्म।
खासकर जो महिलाएं जो, अ, लघु उद्योगों में काम करती हैं, जो छोटे-छोटे इस तरह से काम करती हैं कि छोटी चीज़ें बनाती हैं, उनको जब मार्केट मिलने लगेगा तो महिलाएं भी आर्थिक तौर पर जो है सक्षम होगी।
हम्म।
और जब अगर हम नारी स्वतंत्रता की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं आर्थिक स्वतंत्रता भी बहुत बड़ी चीज़ होती है उसमें।
हम्म। हाँ।
और वोकल फॉर लोकल एक वो चीज़ है जिसके जरिए हम इंडियन इकोनॉमी को बहुत तेज़ी से आगे बढ़ा सकते हैं और विदेशों में भी हमारे उत्पादों की जो है, हमारे जो उत्पादन होते हैं उनको हम विदेशी बाजार में भी बेच सकते हैं।
हम्म। ममता जी, परिवार अ, का किस तरीके से अ, रिएक्शन था जब प्रधानमंत्री ने इस बात का जिक्र किया, और परिवार के रिएक्शन के बाद अगर अब तक के सफ़र की अगर बात करें तो परिवार अ, किस तरीके से एक सम्मान के तौर पर अगर कहें कि एक आपका परिवार में सम्मान और बड़ा होगा, परिवार की अगर बात की जाए, रिश्तेदारों की बात की जाए, जहां आप रहती हैं उसके आसपास की बात की जाए, और उसके अलावा आर्थिक तौर पर परिवार को कितना बड़ा संबल दिया आपने अ, अपने इस काम के जरिए?
जी। बहुत अच्छा लगा, मेरे परिवार को भी बहुत अच्छा। ये काम यानी मेरे नानी सास करती थी, उसके बाद सास ने करा, मामा ससुर ने करा, नंदों ने करा, लेकिन वो कम होता जा रहा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब मैंने करा, मुद्रा लोन लिया, मोदी जी ने नाम लिया, तो उसके बाद जब news पे आया, सबने देखा, मोहल्ले में भी पता चला। जब news वाले आते थे शूटिंग करने या जो भी, तो मोहल्ले में भी अच्छा लगता था। और मेरी सास को तो यकीन ही नहीं होता था। मैं ज्वाइंट फैमिली में रहती हूँ, एग्जीबिशन वगैरह में जाती थी मेरी सास, तो वो यही बोलती हैं कि हम लोग यानी हमने भी करा लेकिन हम नहीं इतना कर पाए, जो अब वो मेरे को देख के खुश होते हैं।
हम्म। हम्म।
मैं अभी आ रही थी, मेरी मामी सास बोलती हैं कहाँ जा रहे हो, तो मैंने बोला मैं दूरदर्शन जा रही हूँ।
हम्म।
तो वो बोलते क्यों, मैंने कि वो मन की बात प्रोग्राम का कार्यक्रम है।
हम्म।
तो वो इतनी खुश हो रही थी और ये बोल रही थी कब आएगा।
हाँ।
संडे को आएगा तो फिर हम भी देखेंगे।
हाँ।
<laughs> तो बहुत अच्छा लगता है कि एक बहू का इतना यानी परिवार में ज्वाइंट फैमिली में बहुत इज्जत बढ़ जाती है। मेरी तो बहुत ज़्यादा मायके में तो है, मोहल्ले में भी बढ़ गई है, और खास करके ज्वाइंट फैमिली में जहाँ बहुत सारी तीन तीन चार चार सासें हों और उनके आगे बहू का बहुत खुशी होती, बहुत ज़्यादा।
हम्म। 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 हाँ। जब आप बाहर जाती हैं, आपने कहा कि मैं बाहर भी अब गई कई बार और वहाँ भी लोग मुझे जानने लगे, मैंने अपने काम को लोगों को बताया, वहाँ क्या लोग कहते हैं और क्या बताया आपने उनको?
जी। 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 अभी एक हैदराबाद गई थी मैं, तो वहाँ दिल्ली में सीआरपीएफ में नीतू मैम है, उन्होंने मेरी बुक भी छापी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो मोदी जी ने जब मेरा नाम लिया मन की बात में तो ही ये संभव हुआ है बुक छपना, मुझे इनवाइट करना एक सेमिनार में।
हम्म। हम्म।
तो मेरी खुद इतनी एजुकेशन नहीं है कि ट्वेल्थ भी नहीं कर पाई थी मैं, लेकिन जब वहाँ जाती हूँ कोई पूछता है, फ्लाइट से बुलाता है, इनवाइट करता है, तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि नहीं, समझ में ही नहीं आता है कि एक यानी हमारे यहाँ के प्रधानमंत्री जी के मुंह से नाम सुनना बहुत बहुत ज़्यादा बड़ी बात है।
हम्म। हम्म। हाँ। दीप्ति जी, ये जो अनुभव है ममता जी का, कैसे इसको देखें? आ, मतलब जो व्यक्ति कभी कल्पना नहीं कर सकता, जो खुद इतना शायद पढ़ा लिखा नहीं है, लेकिन आज उस पर किताबें छप रही हैं, आज वो हवाई जहाज में बैठ के देश के कोने कोनों में घूम रहा है, और सिर्फ इसलिए कि प्रधानमंत्री ने एक व्यक्ति का नाम लिया। हम देख रहे हैं हाल के दिनों में पद्म पुरस्कार इस देश में बढ़ रहे हैं और कैसे कॉमन पीपल, आम लोग जो कोने कोने में अपना काम कर रहे हैं, वो नाम सामने आते हैं। कई ऐसे लोग उस पद्म पुरस्कारों को लेने राष्ट्रपति भवन में पहुंचते हैं जिनके पैरों में चप्पल तक नहीं होती है। हम ऐसे लोगों को देख रहे हैं। ये किस तरीके से देश बदल रहा है?
बिल्कुल देश बदल रहा है, बहुत सकारात्मक बदल रहा है। बल्कि जिस तरह से आपने पद्म पुरस्कारों की बात करी, मैं भी आपसे यही कहने वाली थी कि जो मन की बात है उससे इस तरह की प्रतिभाएं निकल निकल कर सामने आ रही हैं।
हम्म।
और आज जब हम पद्म पुरस्कारों में गिने चुने या फिर जो टॉप में नाम होते हैं, जो सभी जानते थे, पूरा देश जानता था कि इनको मिला, वो सब हम जानते थे, लेकिन आज जो लोग पद्म पुरस्कार पा रहे हैं वो असली हिंदुस्तान है।
हम्म। हम्म।
वो हिंदुस्तान के गाँव से निकल कर आए हैं, वो हिंदुस्तान के कस्बों से निकल कर आए हैं, और वो वो लोग हैं जिन्होंने किसी एक पर्टिकुलर विधा में या किसी एक पर्टिकुलर काम में अपना पूरा का पूरा जीवन दिया है और वो असली पुरस्कारों के हकदार थे।
हम्म। हम्म।
और कहीं ना कहीं ये जो चीज़ संभव हो रही है ये मन की बात जैसे कार्यक्रमों से भी हो रही है।
हम्म।
और मन की बात में जैसे आपने देखा होगा आदित्य, प्रधानमंत्री जी बिल्कुल जनता से जुड़े मुद्दों पे बात करते हैं।
हाँ।
कभी वो जनधन की बात करते हैं, कभी वो स्वच्छता की बात करते हैं, और कभी वो बात करते हैं खिलौनों को लेके बच्चों के, और कई बार वो बात करते हैं कि जो है स्वच्छ भारत अभियान कैसा होना चाहिए। और जब एग्जाम आती है तो ये पर्टिकुलर एक ट्रेंड भी सेट होता जा रहा है कि वो बच्चों से बात करते हैं कि हम परीक्षा पर चर्चा करेंगे, तो इस बच्चों के लिए वो एक संरक्षक के तौर पे होते हैं, एक मेंटोर के तौर पे होते हैं, जो बच्चों को समझाते हैं कि परीक्षा के दबाव से डरना नहीं चाहिए, दबाव इतना नहीं लेना चाहिए कि वो हमारे ऊपर हावी हो जाए।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस तरह की बातें हम पहले केवल हेल्पलाइन में देखते थे, या जैसा कि मैंने आपको बोला कि ये तो एक ममता शर्मा है जो आपके और मेरे बीच में बैठी हुई हैं, ऐसी कई सारी ममता शर्मा होंगी देश में जिनका नाम प्रधानमंत्री जी ने लिया होगा और उनका जीवन कह सकते हैं कि रातों रात बदल गया होगा, रातों रात बदल।
हम्म। लेकिन दीप्ति जी, यही वो Madhya Pradesh है, ममता शर्मा जी का तो जिक्र कर ही रहे हैं, ऐसी ममता शर्मा जी ऐसे ऐसे कई लोग हैं इसी Madhya Pradesh में जिनका जिक्र प्रधानमंत्री ने किया, और ना सिर्फ जिक्र किया बल्कि एक किस्सा तो मैं आपको ये भी बताऊं कि जब कोरोना का काल चल रहा था उस वक्त टीकाकरण का दौर था और लोग टीका नहीं लगवा रहे थे। कुछ आदिवासी अंचलों में हमने देखा Madhya Pradesh में जहां पर लोग टीका नहीं लगवा रहे थे। उस वक्त प्रधानमंत्री ने बैतूल के एक आदिवासी अंचल में रहने वाले, ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले कुछ लोगों से बात की, उनको टीकाकरण के लिए प्रेरित किया। फोन पर संवाद हुआ था, ये इसी मन की बात कार्यक्रम के दौरान फोन पर संवाद हुआ था और प्रधानमंत्री ने उन्हीं की भाषा में, उन्हीं के लहजे में जानने की कोशिश की कि आखिर क्यों नहीं लगवा रहे हैं। और जब उन्होंने बताया कि वो क्यों नहीं लगवा रहे हैं तो प्रधानमंत्री ने उनको प्रेरित किया, उनको बताया, उसकी महत्वता के बारे में बताया कि वैक्सीनेशन कितना जरूरी है। और कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही हफ्ता भी नहीं कहेंगे, कुछ ही दिनों के बाद ये नतीजा सामने आया कि उस पूरे गांव में शत प्रतिशत वैक्सीनेशन हो गया। इस तरीके से ना सिर्फ जिक्र करना बल्कि संवाद भी करना। पहले ये कहा जा रहा था कि ये वन वे कम्युनिकेशन, लेकिन ये टू वे कम्युनिकेशन भी हुआ। आ, लोगों से फोन पर, सीधे फोन पर चर्चा हो रही है प्रधानमंत्री की। आदमी कैसे सोच सकता है कि प्रधानमंत्री का फोन आ रहा है, प्रधानमंत्री पूछ रहे हैं कि आपने टीका लगवाया नहीं लगवाया। समाज में जो बदलाव आ रहा है, समाज जिस तरीके से उसको स्वीकार कर रहा है, इसको किस तरीके से देखेंगे?
देखिए, समाज में बहुत सकारात्मक बदलाव हो रहा है। और अगर हम बात करें कि जो मन की बात दूर मन की बात रेडियो पर आता है, अगर यही मन की बात अगर ये दूरदर्शन पर आता या हम कहें टीवी पर आता तो शायद ये टू वे कम्युनिकेशन नहीं होता, जो आपने बोला वन वे कम्युनिकेशन।
हम्म। हम्म।
तो रेडियो वो जरिया है जिससे आप टू वे कम्युनिकेशन में जुड़ते हैं, सीधे फ़ोन कॉल पे आप बात करते हैं।
हम्म।
और दूसरी बड़ी बात कि व्यक्ति अगर पढ़ नहीं सकता है, अगर वो देखने की स्थिति में भी नहीं है, तो कम से कम वो आपकी बात सुन तो सकता है।
हम्म। हाँ।
तो रेडियो सबसे बड़ा मीडियम है इस चीज़ के लिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पा लोगों तक ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचा जाए। और जब टू वे कम्युनिकेशन होता है, जिस भी व्यक्ति के पास प्रधानमंत्री का फ़ोन जाता होगा, आप इस बात की कल्पना करके देखिए, ममता जी आज यहाँ खुश हो रही हैं, वो व्यक्ति कितना खुश होता होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक समय के लिए तो समझ ही नहीं पाता होगा कि ये फ़ोन क्या उसके लिए सचमुच है, क्या ये फ़ोन सच में प्रधानमंत्री जी का है।
हाँ।
तो कहीं ना कहीं समाज में बहुत सकारात्मक बदलाव है।
हम्म।
और दूसरी वही बात है कि इस देश का जब शीर्ष नेतृत्व बात करता है तो उसकी बात अलग होती है, लोगों की उसकी सकारात्मकता और ज़्यादा होती है।
हम्म।
और चूंकि प्रधानमंत्री जी बात करते हैं तो फिर एक लंबी कड़ी उनके साथ जुड़ने लगती है। जैसे ममता जी खुद बता रही हैं कि पहले हम गिने चुने इतने ही बटुए बनाते थे, तो इससे हमारी जो पहचान है वो जिस तरह से बटुए बनाने को लेकर हुई, ऐसे ही कई सारी चीज़ें हैं, उसमें हमारी पहचान भी बनी रहती है, समाज में सकारात्मकता भी होती है।
हम्म। हम्म।
तीसरा, अवेयरनेस बहुत बड़ी चीज़ होती है। जैसे स्वच्छता के लिए अवेयरनेस दी,
हाँ।
हम्म।
आज अगर आप जाएँगे तो जो टीनेजर बच्चे हैं या छोटे बच्चे हैं वो आपको कहीं भी, पहले शायद हम लोग कहीं भी कोई कागज़ फेंक देते, कोई कचरा फेंक देते, लेकिन आज वो बच्चे आपको टोक देते हैं कि नहीं आप इसको डस्टबिन में डालिए।
हम्म। जी हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये जो सकारात्मकता है, ये जो अवेयरनेस है, जागरूकता भी है, सकारात्मकता भी है, और धीरे-धीरे कहीं ना कहीं भारतीय मूल्यों को भी साथ लेकर बढ़ने की बात है आगे आदित्य।
हम्म। ममता जी, अब आगे क्या, आगे किस तरीके से बढ़ना है और सरकार की जो योजना की से शुरुआत हुई, आगे इस पूरे टर्निंग पॉइंट की है, अगर मैं आपके करियर को देखूं तो मुद्रा योजना का एक बहुत बड़ा उसमें रोल रहा।
जी। जी।
आपने मुद्रा योजना में से ऋण लिया और अपने व्यापार को आगे बढ़ाया और उसके बाद प्रधानमंत्री ने भी उसका जिक्र किया। आगे और आपको क्या लगता है कि अब आगे किस तरीके से काम करना है और उन महिलाओं को क्या कहेंगी जो लोग कुछ करना चाहती हैं, जो कुछ बनना चाहती हैं, परिवार के लिए संबल बनना चाहती हैं और आप ही की तरह वो भी उन सरकार की योजनाओं का लाभ ले सकती हैं जिस तरीके से आपने लिया और जो बदलाव आपके जीवन में आए?
पहले तो मैं ये बोलूँ कि मुझे क्या करना है। मैंने बहुत महिलाओं को दे दिया है रोज़गार, लेकिन अब मेरे मन में एक पता नहीं कि कुछ दिन से आ रहा है कि मुझे अब जो अनाथ महिलाएं होती हैं, जो लड़कियां हैं, मुझे उनको सिखाना है, उनको रोज़गार देना है।
हम्म।
क्यों, मैं गई भी हूँ अभी एक दो बार, मैंने अनाथ आश्रम में बात करी है कि मैं महिलाओं को काम देती हूँ।
हम्म।
आज मेरे पास ये हुनर है, मैंने मुद्रा लोन लिया तो मेरी किस्मत थी कि मेरा मोदी जी ने नाम लिया तो मैं शायद इतना हो गया मेरा पॉपुलर।
हम्म। हाँ।
लेकिन वो जो हुनर है भोपाल का, नवाब लोगों के ज़माने से चला आ रहा है, तो उसको मैं नहीं चाहती वो ख़त्म हो, मेरे बाद कोई और ममता हो, पता नहीं है या नहीं, इसलिए मैं चाहती हूँ मैं अनाथ आश्रम में जो महिलाएं हैं उनको एक रोज़गार भी मिलेगा और बहुत यानी वो आगे जाके खुद अपना कुछ कर सकती हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
और बाकी जो महिलाएं हैं जो खुद इनका ने है रोजगार, छोटा-छोटा है, कुरेशिए का है, झाड़ू बनाने का है, वो सारी चीज़ें उन्हें करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
बड़ी पापड़ वाले, बहुत सी महिलाएं आता है लेकिन बस घर में सोच के रह जाती हैं कि अरे आता है, अपनी बेटी का बना दिया, मोहल्ले में किसी का स्वेटर बना दिया।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर थोड़ी थोड़े सब मिलके दो दो चार चार बहनें मिले, एक समूह जैसा बनाए, लोन ले, मुद्रा लोन ले।
हम्म।
अभी तो सरकार ने इतना कर दिया है कि स्वयं सहायता समूह में हम दस बहनें मिलके अगर कुछ करना चाहें तो हमें किसी की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
हम नहीं चाहते कि हमें हमारे यहाँ जेंट्सों के आगे उनसे बोलना पड़े कि हमारे बच्चे किसी चीज़ के लिए तरस रहे हैं या नहीं।
हम्म।
वही छोटी-छोटी चीज़ें, क्रोशिया का है, झाड़ू का है, स्वेटर का है, कप सिलाई है, ज्वेलरी है, ये सब अगर महिलाएं करना चाहें तो बहुत आगे जा सकती हैं।
हम्म। हम्म।
मेरे जैसी जाने कितनी महिलाएं, जाने कितनी ममताएं हैं जो और आगे आ, आ सकती हैं।
बिल्कुल, आप जैसी कई और ममता हैं जो आप जैसा ही काम कर रही हैं। आपका नाम चूंकि प्रधानमंत्री ने लिया, आप भाग्यशाली थी और जीवन में बदलाव आए, लेकिन कई और जो ममता आप ही की तरह काम कर रही हैं, कई और जो लोग आप ही की तरह देश प्रदेश में काम कर रहे हैं, उनको भी जिस तरीके से शुरुआत ममता जी ने अपने जीवन को बदलने के लिए की, अगर धन नहीं था तो मुद्रा योजना का सहारा लिया, सरकार की कई ऐसी योजनाएँ हैं जिनके जरिए आप जुड़ सकते हैं, अपने काम को आगे बढ़ा सकते हैं और बेहतर काम कर समाज में एक अच्छा काम कर सकते हैं, जो ममता जी ने भी किया और प्रधानमंत्री ने उनका नाम लिया।
जी।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि जो ये कार्यक्रम मन की बात अब 100वें एपिसोड की तरफ आगे बढ़ रहा है, ये निश्चित तौर पर न सिर्फ व्यक्तिगत तौर पर लोगों के जीवन में बदलाव ला रहा है, बल्कि सामाजिक क्षेत्र में भी एक बहुत बड़ा सामूहिक रूप से चेंज लाने का काम कर रहा है। और इसके कई उदाहरण हैं। कोरोना टीकाकरण का एक उदाहरण मैंने आपको जिस तरीके से बताया, Madhya Pradesh के बैतूल के आदिवासी अंचल का ये उदाहरण था, जहां प्रधानमंत्री ने फोन से संवाद किया और कुछ ही दिनों में शत प्रतिशत वैक्सीनेशन हो गया। ऐसे कई, अ, मुद्दे रहे जिनका जिक्र प्रधानमंत्री ने इन अभी तक के एपिसोड्स में किया है और न सिर्फ Madhya Pradesh बल्कि देश के कोने-कोने में भी उसका असर देखने को मिला है। और उम्मीद अब यही है कि आगामी, अ, ये जो ये पूरा जो कार्यक्रम है ये ऐसे ही चलता रहे और कई अच्छे सामाजिक विषयों के साथ प्रधानमंत्री आते रहें और जो उत्साह लोगों का हर रविवार के अंतिम सप्ताह के रविवार का होता है, आ, हर महीने के अंतिम रविवार का होता है, वो इंतजार ऐसे ही बना रहे। और अब 100वें एपिसोड की तरफ ये पूरा कार्यक्रम आगे बढ़ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे ममता शर्मा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, दीप्ति चौरसिया जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। फिलहाल हमारे इस खास कार्यक्रम चर्चा में इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।